मुझे पंडित दीनदयाल जी को देखने का सौभाग्य नहीं मिला, उनके दर्शन करने का मुझे सौभाग्य नहीं मिला, लेकिन जितना सुना है, जितना पढ़ा है, कहते हैं कि जब वो भारत में यात्रा करते थे, संगठन के लिए काम करते थे, पार्टी के पास आरक्षण के पैसे नहीं होते थे ट्रेन में, तो ट्रेन में जहां टॉयलेट होता है उसके बगल में अपना बिस्तर रख करके बैठे रहते थे, 24-24 घंटे यात्रा कर करके किसी Karyakarta के यहां पहुंचते थे। ये परिश्रम कर करके इस पार्टी बनी है जी। अनेक लोगों ने उस प्रकार का जीवन जिया है। हम लोग तो भाग्यशाली हैं कि आज हमें हमारे नसीब में सब आया है, लेकिन तीन तीन चार चार पीढ़ियों के अखंड एक निष्ठ पुरुषार्थ का परिणाम है कि आज ये वटवृक्ष बना है। और ये साधना कम नहीं है जी। आप भी अपने इलाकों में देखोगे ऐसे कई परिवार मिलेंगे जो तीन तीन चार चार पीढ़ी लगी है और उन्होंने कभी कुछ पाया नहीं है, लिया भी नहीं, मांगा भी नहीं है। उनके सम्मान की चिंता हम लोगों का दायित्व है। हम एक परिवार है, हमारे संस्कार है। मैं इस कोरोना काल में, क्योंकि मैं पहले संगठन का काम करता था तो मैं देश भर में सभी लोगों से ज्यादातर परिचित रहा। बीच में ये गुजरात मुख्यमंत्री बन गया तो थोड़ा मेरा संपर्क कम भी हो गया, लोग भी बदल गए। लेकिन मैंने इस कोरोना काल में सुबह हर दिन 25-50 लोगों से फोन पर बात करने का एक कार्यक्रम बनाया मैंने। और जो भी बड़ी आयु के हैं, 70-75 के आयु के आसपास के पुराने लोग, सबको फोन करके उनके आशीर्वाद मांगता था। आप कल्पना कर सकते हैं, आप में से क्षेत्र भी कई लोग होंगे जिनको पास मेरा फोन गया होगा। वे इतने आशीर्वाद देते थे, कोई शिकायत नहीं करते थे। फोन आया तो फिर ज्यादातर तो कहता अरे भाई modi जी इतना काम है आपके पास, आप काहे को मेरी इतनी चिंता करते हो, अरे हम कर लेंगे। ये परिवार भाव, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी ताकत होता है जी। हमने इसे कभी नहीं भूलना चाहिए। आप देखिए, दीनदयाल जी के पास क्या था? कुछ नहीं था जी। वे अनिकेत थे, वे अकिंचन थे, न घर था न धन था, लेकिन हमारे दिलों में आज भी है। साथियों, ऐसी प्रेरक व्यक्तित्व, ऐसे प्रेरक विचार, ऐसी परंपरा की विरासत हमारे पास जब हो, तब हमें राष्ट्र सेवा के हमारे संकल्पों से कोई विचलित नहीं कर सकता है, कोई हमें विमुख नहीं कर सकता है। साथियों, एक राष्ट्र जब किसी लक्ष्य को लेकर के आगे बढ़ता है तो उस लक्ष्य के प्राप्ति की जो प्रक्रिया है उसमें व्यक्ति निर्माण का कार्य होता है। उस लक्ष्य के प्रति उत्साहित, समर्पित, संकल्पित लोग देश के लिए तो मूल्यवान होते ही हैं, वो किसी भी संगठन संगठन के लिए भी उतने ही मूल्यवान होते हैं। इसलिए एक संगठन के रूप में हमारे सामने अवसर है कि इस प्रक्रिया में हमें ऐसे कई नए लोग, खासकर युवा साथी मिलेंगे, जिनके स्वभाव में देश के लिए कुछ करना, देशवासियों के प्रति प्रेम, ये सब सहज रूप से होगा। अलग अलग क्षेत्रों से ऐसे लोगों को भाजपा से जोड़ना, यह भी हमारी प्राथमिकता होनी चाहिए। हमें हमारा परिवार का विस्तार करना चाहिए। हिंदुस्तान की सीमाएं उतनी ही भाजपा की सीमाएं होनी चाहिए। हमारे संगठन के क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव विस्तार को भी यह अवसर है और इसलिए मैं चाहूंगा कि हमें इसमें कहीं कमी नहीं। एक और बात भी मैं कहना चाहूंगा, हमें अपने विचारों को व्यापक बनाने का प्रयास भी लगातार करते रहना चाहिए। इसके लिए दीनदयाल जी हमेशा अध्ययन पर विशेष जोर देते थे। आप सभी अध्ययन के लिए जरूर समय निकालें, आप संसद के संसाधनों का प्रयोग करें और और भी जैसी रुचि हो वैसे विषयों से भी जुड़े। दीनदयाल जी को पढ़ने समझने के लिए भी आप समय निकालें। इसी तरह आप बाबा साहब आंबेडकर को, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को, इन सबको जरूर पढ़ें। इससे आपके राजनीतिक जीवन में एक नई दिशा मिलेगी, आप एक अलग छाप छोड़ पाएंगे। मुझे विश्वास है कि हम सब दीनदयाल जी के इन आदर्शों को लेकर के आगे बढ़ेंगे। दीनदयाल जी का Antyodaya का जो सपना था वो 21वीं सदी में एक नए भारत के निर्माण के साथ पूरा होगा। मेरे साथियों, देश की हमसे बहुत अपेक्षाएं हैं। उन अपेक्षाओं को पूरा करने के लिए हमें अपनी तरफ नहीं देखना है, आखिरी छोर पर जो इंसान बैठा है, जो परिवार बैठा है, उसकी तरफ देखना है। अगर हम उसको मन में रख करके काम करेंगे, न कभी थकान आएगी, न विराम का मन करेगा, न कोई मोह में उस दिशा में खींच करके ले जाएगा। हम विरक्त भाव से, तन मन धन से उसकी सेवा का आनंद ले पाएंगे।